नमस्कार दोस्तों, आज एक और पारिवारिक कहानी में मैं आपका स्वागत करती हूँ। आज की कहानी है, माँ बेटी का घर उजाड़ कर बहू का घर बसाती रहो, बेटी का दुख तुम्हें कहाँ दिखता है। प्रीति सुन, तूने कल के व्रत की सारी तैयारी करवा दी ना, और पकवान क्या क्या बनेगा यह सब भी निश्चित कर लिया ना? कल तड़के ही तैयारी शुरू करवा देना, विभूति को थोड़ी देर से उठाना, वैसे भी जब तक व्रत नहीं खोलेगी वह कुछ खा पी तो सकती नहीं, तो ऐसे में जितनी देर सोई रहे उतना अच्छा है। कमला जी एक सांस में कहती चली गई और बोलते हुए उन्हें कदाचित इस बात का भान भी नहीं रहा कि कल ही तो प्रीति की शादी की सालगिरह भी है। कितना चाव है प्रीति को सजने संवरने का और कितने मन से सजती संवरती है इस दिन। पर इस साल जो भी रानी आई है प्रीति की ज़िंदगी में, उसका दर्द क्या कमला जी नहीं समझ पा रही हैं? क्या अपनी बहू के लिए वट सावित्री के व्रत की तैयारी करवाते हुए उन्हें अपनी बेटी के दर्द का अंदाज़ा नहीं लग रहा है? आखिर एक माँ इतनी हृदयहीन कैसे हो सकती है? प्रीति के मन में यह सवाल तब आया जब माँ ने उसे विभूति के लिए लाई साड़ी दिखाते हुए कहा, ये रंग बहू पर खूब खिलेगा। एक तो वह साफ रंग की ठहरी और दूजे वह नई नौतर है और उसकी पहली व्रत सावित्री पूजा है, तो थोड़ा अच्छा से करना सब। तुम ही हमरी हरी वाली साड़ी पहन लेना, नई नहीं है तो क्या, कुल मिलाकर हमने दो बार ही तो पहनी है। अब इस साल तुम सुहागिन नहीं रही, नहीं तो तुम्हारे लिए भी कोई लाल नारंगी साड़ी लाते। अब तुम्हारा ऐसा दुर्भाग्य का दिन आया तो क्या कहें। इधर कमला जी कहे जा रही थी इस बात से किंचित बेखबर कि उधर प्रीति के दिल पर क्या गुजर रही होगी। तभी विभूति आई और खिलखिला कर अपने मेहंदी लगे हाथ दिखाते हुए बोली, ये देखिए माँ जी, मेरे हाथ की मेहंदी कैसे रची है। तभी कमला जी बलैया लेते हुए बोली, बहुत अच्छा लग रहा है। प्रीति का मन रोने को कर रहा था और वह कहना चाह रही थी कि माँ मुझे यह सब तैयारी करना अच्छा नहीं लग रहा है। तभी कमला जी ने एक ऐसा सगुफा छोड़ा कि प्रीति से एकदम बर्दाश्त नहीं हुआ। एक बात तो अच्छी हुई प्रीति कि तेरी शादी और तेरे तलाक से मुझे एक बात तो समझ में आ गई कि नई बहू को कैसे रखना चाहिए। तेरी सास तुझसे जो बुरा व्यवहार करती थी उससे सीख लेकर मैं अपनी बहू से कभी वैसा व्यवहार नहीं करूँगी और इसलिए मैं तो अपनी बहू से बहुत ही अच्छे से व्यवहार कर रही हूँ ताकि उसको चोट ना पहुँचे। तेरे उदाहरण से यह तो अच्छी तरह समझ गई हूँ कि एक बहू को क्या चाहिए और उसे अपनी सास से क्या उम्मीद रहती है। इसलिए मैं अपनी बहू के साथ कोई ऐसी गलती नहीं करूँगी ताकि मेरी बहू भी तुम्हारी तरह कहीं तलाक ना ले ले।
माँ, आप शायद भूल रही हैं कि मैं तलाक नहीं करना चाहती थी, बल्कि मैं चाहती थी कि आप लोग आगे बढ़कर जोगिंदर के परिवार वालों को समझाएं, लेकिन आपने और पापा जी ने मिलकर मेरा ज़बरदस्ती जोगिंदर से तलाक करवा दिया है। न चाहते हुए भी प्रीति की आवाज़ थोड़ी तल्ख हो गई थी। आंखों में आंसू भरे हुए थे और होठ कपकपा रहे थे, लेकिन आज उससे बोले बिना रहा नहीं गया। थोड़ी देर के लिए कमला जी बिल्कुल स्तब्ध रह गई और विभूति का चेहरा भी फक पड़ गया। फिर कमला जी ने बहू की उपस्थिति का भान किया तो थोड़ा संभल कर बोली, यह तुम क्या कह रही हो प्रीति? तुम ही तो वहाँ पर परेशान थी, उन लोगों ने तुम्हारा जीना हराम कर दिया था। आए दिन तुम्हारी सास तुम्हें ताना दिया करती थी और बाद में हमने भी तो देखा था कि जोगिंदर का व्यवहार भी तुम्हारे प्रति अच्छा नहीं था, इसलिए तो तुम्हारा भाई जाकर तुम्हें ससुराल से ले आया था। और जब उन लोगों ने कोई खोज खबर नहीं ली तो हमें 490 एक्ट का केस करना पड़ा। लेकिन माँ, कोई और रास्ता भी तो हो सकता था। हमेशा रिश्ते को अंत करने के लिए आर और पार ही क्यों सोचा आप लोगों ने? बोलकर प्रीति सिसकने लगी। अब तक कमला जी को प्रीति पर बहुत गुस्सा आ रहा था, लेकिन अब कमला जी को अपनी बेटी पर थोड़ी दया आ गई। मत रो मेरी बच्ची, अब जो हो गया सो हो गया, अब हम क्या करें? अब तेरा तलाक तो फाइनल हो गया। माँ, तलाक हमारे रिश्ते का फाइनल हुआ है, लेकिन मेरे दिल में अभी भी जोगिंदर ही बसता है। आप अगर मेरी दोबारा शादी भी कराना चाहेंगी तो मैं किसी से नहीं कर सकती। जोगिंदर यह बात कभी नहीं कह पाएगा क्योंकि अपने माता पिता से डरता है। अगर मैं भी आप लोगों से डर कर यह बात नहीं कह पाई तब तो सही नहीं होगा। जो कुछ तुम कह रही हो उसे अब मैं समझने की कोशिश कर रही हूँ मेरी बच्ची। तुम तो हमेशा कहती थी कि वहाँ रहना नहीं चाहती, वो लोग अच्छे नहीं हैं, तो हमें लगा कि शायद तुम दोनों का अलग होना ही सही है। अब प्रीति थोड़ी आक्रामक हो गई थी और उसने किंचित गुस्से से कहा, माँ आपने कभी यह नहीं कहा कि परिस्थिति के साथ चलो और इन रिश्तों को अपनाओ। आप हमेशा मुझे फ़ोन में उन लोगों की बुराइयां ही करती थी। आप मुझे और भी भड़का देती थी, जिससे मुझे उन पर और भी गुस्सा आता था। कभी जो मेरी ननद मुझसे कुछ मांगती तो आप मना कर देते थे कि उनको कुछ भी मत दो। यहाँ तक कि तुम कहती थी कि सास को भी एक की दो सुना दो। बातें अच्छा था कि मैं सास को कुछ कह नहीं पाती थी, लेकिन मैंने अपनी नंदू से कभी दोस्ती भी नहीं की। कुल मिलाकर आपकी बात मानकर मैंने अपना सर्वनाश कर लिया। प्रीति, तुम यह क्या कह रही हो? कमला जी ने विचलित होकर कहा। तो प्रीति ने गौर किया, क्या अभी भी उसकी माँ नहीं चाहती कि यह सब बातें उसकी बहू के सामने की जाए? यह देखने के बाद प्रीति का मन और दुखी हो गया, लेकिन उसने बोलना नहीं छोड़ा।
आज जैसे अपने माँ के भेदभाव बने रवैये को देखकर प्रीति का मन टूट गया था और वह सब कुछ बोल देना चाहती थी, अपना दर्द और अपना अनकहा जो उसने आज तक नहीं कहा था। रोते रोते प्रीति कह रही थी, आप मेरा तलाक करवा कर यह दिखाना चाहती थी कि मेरे ससुराल वाले गलत थे और आप अच्छी सास बनकर अपनी बहू का घर बसा रही हैं। मुझे आप समझ में नहीं आ रही हैं माँ, मुझे तो आप हमेशा उस घर को तोड़ने की बात करती थी और यहाँ मैं देख रही हूँ कि आप भाभी का घर बसाने की बात कर रही हैं। प्रीति, मैं एक माँ हूँ और जो भी मैंने कुछ किया अपनी ममता के वशीभूत होकर किया। कमला जी को अपनी गलती का एहसास था, लेकिन अंदर ही अंदर उन्हें गुस्सा भी आ रहा था। इन दोनों में इतना विरोधाभास है कि मैं आपको नहीं समझा पा रही हूँ। आपकी अंधी ममता ने मेरा घर उजाड़ दिया। मैं तो यह चाहती थी कि आप और पापा उन लोगों को समझाएं कि वह लोग मुझसे खराब व्यवहार ना करें और साथ ही आप मुझे कुछ और भी चीज़ें समझाओ कि घर कैसे बनाते हैं और रिश्ते कैसे संभालते हैं, लेकिन आपने मुझे रिश्ता तोड़ना सिखाया, जोड़ना नहीं। आज प्रीति के ज़ुबान पर कोई लगाम नहीं था, उसे बहुत दर्द हो रहा था। वह भी सुहागन की तरह या व्रत करना चाहती थी। अपने दो साल की शादीशुदा ज़िंदगी में उसने हर व्रत बड़े मन से किया था और सुहागन की तरह सच कर उसे बहुत अच्छा लगता था, लेकिन आज उसे बड़ी शिद्दत से एहसास हो रहा था क्या वह सुहागन नहीं रही और अब वह ऐसे श्रृंगार नहीं कर सकती जैसा कि उसकी भाभी कर रही हैं। और उसे बहुत ज़ोर से जोगिंदर की याद भी आई और अपने मन ही मन उसे लगने लगा कि अब वह सुहागन जैसा नहीं रह सकती। उसे आज मायके में अपना श्रृंगार उतार कर श्रृंगार विहीन होकर अपनी भाभी के लिए पूजा की थाल तैयार करनी पड़ रही थी। इससे उसका उसकी आत्मा छलनी हो गई थी। तभी वह अपनी माँ पर इतनी जोर से बरस पड़ी थी, वरना प्रीति हमेशा से संत और सुहागी रही थी और अपनी माँ की इज्जत भी करती थी, लेकिन आज उसका मन अपनी माँ की भाभी के प्रति अलग रवैया और खुद के प्रति अलग रवैये को देखकर राहत हो गया था। इधर कमला जी भी स्तब्ध हो गई थी। अपने कम बोलने वाली बेटी के अंदर इतना ज्वालामुखी भरा पड़ा था, यह तो उन्हें पता ही नहीं था। बेटा, तुमने आज के पहले कभी अपना दर्द नहीं बताया और तुम जिस तरह से हमेशा खुश रहती थी और जोगिंदर से अलग होने के बाद कितनी बार तुमने कहा कि अच्छा हुआ तलाक हो गया, तो हमें लगा कि तुम खुश हो और इसके अलावा तुम्हें जोगिंदर को कभी याद करते हुए भी तो हमने नहीं देखा। दोनों तरफ से कुछ देर के लिए चुप्पी रही। कमला जी के पास उनका अपना तर्क था और प्रीति के पास उसका अपना दर्द था। उस वक्त प्रीति चुप रह गई और रोते रोते अपने कमरे में चली गई। कदाचित वह नहीं चाहती थी कि उसकी भाभी के सामने उसकी असफल शादीशुदा जिंदगी की बखिया उधेड़ दी जाए, पर प्रीति की बात सुनकर कमला जी एकदम स्तब्ध रह गई थी। हमेशा हंसने मुस्कुराने वाली अपनी बेटी की कड़वाहट भरी बातें उसकी आंखों में आंसू देखकर वह सोचने को विवश हो गई थी कि उन्होंने अपने बेटी का तलाक करवाने की कोशिश करके बहुत बड़ी गलती तो कर दी है।
अभी जोगिंदर और प्रीति के तलाक की आखिरी हियरिंग बची हुई थी। कमला जी ने सोचा कि वह अविनाश जी से बात करके एक बार दोनों के सुलह की बात कहकर देखेंगी, लेकिन वह अंदर ही अंदर इस बात को भली भांति जानती थी कि प्रीति से एक गलती हो गई थी और दूसरी गलती कमला जी से और अविनाश जी से हो गई थी। एक माता पिता के नाते उन्होंने अपने बेटी का दर्द तो समझा, लेकिन यह नहीं समझ पाए कि उनके बेटी के मन में अपने पति के लिए अभी भी जगह है। दरअसल कमला जी और अविनाश जी के दो संतान थे, बेटा विजय और बेटी प्रीति। प्रीति पढ़ी लिखी थी और जब उसने एमए कर लिया तब उन्होंने एक रिश्तेदार के मार्फत आए रिश्ते के लिए हाँ कह दी थी और जो रिश्तेदार यह रिश्ता लेकर आए थे वह कमला जी के भाई अनिल थे, इसलिए उन लोगों ने ज़्यादा छानबीन भी नहीं की थी। हालांकि प्रीति के ससुर एक रिटायर्ड अफसर थे और उनका बड़ा बेटा जोगिंदर और पीछे दो छोटी बहन ने नीला और सुशीला थी। प्रीति की सास उषा जी दबंग और बदमाश महिला थी, जिन्होंने अपने बेटे की शादी सिर्फ दहेज के लिए की थी और प्रीति का पढ़ा लिखा और सलीकेदार होना उन्हें बहुत ही अखरता था। शादी के बाद प्रीति कई तरह से उस घर में सब पर भारी पड़ रही थी। एक तो वह देखने में भी उनकी दोनों बेटियों से सुंदर थी और पढ़ी लिखी भी थी। जो भी आता सब उषा जी को यही कहता कि आप लोग तो बहुत भाग्यशाली हैं जो इतनी अच्छी बहू मिली है। बदले में उषा जी मुँह बिचका कर यही कहती थी कि हाँ, बहू देखने में तो सुंदर है और पढ़ी लिखी भी है, लेकिन घर का कामकाज कुछ नहीं आता और बेशऊर भी है। उसके साथ ही यह भी जोड़ देती थी कि इसे तो घर का कोई काम नहीं आता और ना ही कुछ दान दहेज लाई है, बहू के माँ बाप तो इसके एकदम फक्कड़ हैं। प्रीति के सास के ऐसा कहने से रिश्तेदारों को नज़रिया प्रीति के प्रति बदल जाता था और वह उसे बहुत ही हेय दृष्टि से देखने लग जाते थे। अब तो उनके रिश्ते में कड़वाहट इतनी बढ़ गई थी कि दोनों नंदे भी प्रीति के प्रति ईर्ष्या की भावना रखने लगी थी। बात बात पर प्रीति को ताने देना, उसे नीचा दिखाना और उसके काम को गलत बता देना तो दोनों बहनों का रोज का काम हो गया था। और इसके साथ ही उषा जी भी बेटियों का पूरा साथ देती थी और वह चाहती थी कि कैसे भी करके प्रीति यह घर छोड़कर चली जाए। उषा जी की ऐसी सोच रखने के पीछे भी एक कारण था, वह ये कि उन्हीं दिनों प्रीति ने गौर किया कि प्रीति के घर के बगल में भी एक महिला थी, रमा जी, जिनकी बहू अमला को वह बहुत सताती थी। अमला बड़े घर की इकलौती बेटी थी। वह अपनी कर्कश सास के ताने और उलाहने नहीं सह सकी और पति का भी साथ नहीं देने की वजह से वह बहुत टूट गई और एक दिन उसके पिता उसे आकर ले गए और उसने अपने पीछे दहेज का सारा सामान भी जस के तस छोड़कर चली गई थी। इससे उषा जी को भी एक आइडिया मिल गया और उस दिन के बाद से वह भी प्रीति को और भी ज़्यादा सताने लगी थी कि प्रीति तंग आकर या घर छोड़कर चली जाए और सारा सामान हथिया कर वह अपनी दोनों बेटियों की शादी करवा दें। यहाँ इन दोनों परिवारों में एक ही अंतर था कि प्रीति बहुत सहनशील भी थी और समझदार भी।
वह बहुत कोशिश कर रही थी कि यह रिश्ता ना टूटे। हालांकि जोगिंदर माँ के सामने तो कुछ नहीं कहता था, लेकिन अकेले में उसके जख्मों पर मरहम लगाता और उसे बहुत प्यार करता था। और यह भी कहता था कि उसे बचपन से माँ ने बहुत दबा कर पाला है, इसलिए वह आवाज़ नहीं उठा पा रहा है। इस पर प्रीति अपने पति के गले लगकर बोली, कोई बात नहीं, अब बस आप मेरा साथ देना और आप कभी कभी जब अम्मा जी और दीदी जी मुझे बहुत परेशान करती हैं तब उन्हें बोलना कि मुझे इतना न सताया करें, मैं आपको बहुत प्यार करती हूँ, इसलिए यह घर छोड़कर नहीं जाना चाहती और मैं कभी नहीं चाहती कि मेरा यह घर टूटे। इस पर जोगिंदर ने भावुक होकर प्रीति को गले लगा लिया था और उसके माथे पर चुंबन अंकित करते हुए बोला, मैं तुम्हारा हमेशा साथ दूंगा। उस दिन सुबह प्रीति के चेहरे पर बड़ी प्यारी सी मुस्कुराहट थी और वह बार बार कनखियों से जोगिंदर को देखती थी और जोगिंदर भी उसकी नज़र से निहाल हो जाता था। इधर उस रात के बाद जोगिंदर और प्रीति में थोड़ा थोड़ा भावनाओं का आदान प्रदान होना शुरू हो गया था और यह बात उसकी खड़ूस सास उषा जी से छिपी नहीं रही। जोगिंदर ने नाश्ता करते हुए पराठे का एक टुकड़ा जब प्रीति के मुंह में खिलाया तब यह देखकर सब अवाक रह गए और उषा जी के अंदर ईर्ष्या और जलन की आग भड़क उठी। वह तुरंत नाश्ते की टेबल से उठ गई और उनके पीछे पीछे दोनों बेटियां नीला और सुशीला भी उनके कमरे में चली गईं। थोड़ी देर तक पता नहीं तीनों एक दूसरे से खुसुर फुसुर करके क्या पट्टी पढ़ाती रहीं। थोड़ी देर बाद जब वह अपने कमरे से बाहर आई तो जोगिंदर ऑफिस जाने को निकल रहा था और प्रीति उसे हाथ हिला रही थी। यह रोमांटिक दृश्य जिसे देखकर किसी तरह उषा जी ने अपने आप को जब्त किया और दोनों बेटियों को चुप रहने का इशारा किया। उस दिन सुबह तो दोनों को नज़रों का खेल उषा जी देखती रही और जलती भुनती रही थी और शाम में तो और भी गजब हो गया। शाम में जोगिंदर जब ऑफिस से आया तो बहुत खुश था और वह समोसे और जलेबी भी लेकर आया था। आते ही उसने सबसे पहले प्रीति को आवाज़ दी और उसे ही सारे लिफाफे पकड़ाते हुए कहा, लो प्रीति, तुम्हारा फेवरेट समोसा और जलेबी सबको बांट दो और साथ में अपनी वो अदरक इलायची वाली स्पेशल चाय भी बना लो। जोगिंदर की बात सुनकर प्रीति जिस तरह शर्मा कर मुस्कुराई, उससे जोगिंदर एकदम लाजवाब हो गया और प्रीति भी बहुत खुश हो गई। पर अब उषा जी के लिए यह सब देखना एक तरह से असहनीय होता जा रहा था। उषा जी चाहती थी कि किसी तरह जल्दी उनकी बेटियों नीला और सुशीला की शादी हो जाए, भले ही इसके लिए उन्हें और भी बुरी सास बनना पड़े, पर उनकी बेटी का घर तो बस जाएगा। वह अब जोगिंदर को अपने हाथ से निकलने नहीं देना चाहती थी, सो उनका दिमाग अब कुछ और ही चाल चलने लगा था, क्योंकि यह साफ साफ दिख रहा था कि जोगिंदर उनके हाथ से अब निकल रहा था। इधर जोगिंदर और प्रीति एक दूसरे के करीब आ रहे थे और उषा जी को यह एक तरह से खतरे की घंटी लग रही थी। उन्हें पता था कि सुंदर और समझदार बीबी की गिरफ्त में आने के बाद जोगिंदर समझदार हो जाएगा और अपने प्रति हुए अन्याय के बारे में भी उसे पता चल जाएगा।
जो शायद वह अपनी माँ और बहनों को छोड़कर अलग रहने लग जाए। वह किसी तरह योजना बनाने लगी थी कि ऐसा क्या करे कि जोगिंदर की नज़रों में प्रीति गिर जाए और उन्हें बहुत जल्दी मौका मिल गया था।
वह अपनी यादों से बाहर आई और अपने बेटी के दर्द को महसूस करने लगी।
आज प्रीति ने जिस तरह कभी तल्ख होकर तो कभी बेदर्द दर्द भरे स्वर में अपना मन खोला तो कमला जी को अपनी बेटी का दर्द अच्छी तरह समझ में आ रहा था और वह धीरे धीरे अपनी लाडली के मन की थाह लेने की कोशिश कर रही थी। उन्होंने जब प्रीति से हर पहलू पर बात किया तो पाया कि उनकी बेटी अपने पति जोगिंदर से बहुत प्यार करती थी और वह जोगिंदर के बिना नहीं रह सकती थी। इधर जोगिंदर थोड़ा दब्बू था और आसानी से अपनी माँ और बहनों के कहने में आ जाता था, लेकिन वह अपनी पत्नी को बहुत प्यार करता था। कुल मिलाकर सारा माजरा पैसे का और जलन का ही तो था। प्रीति की सास की ईर्ष्या प्रीति से अनहद बढ़ गई थी और उन्हें अपनी दोनों बेटियों की शादी करनी थी और उनके लिए दहेज की व्यवस्था करनी थी, इसलिए वह अपने बेटे के प्रति कुछ ज़्यादा ही सतर्क हो गई थी। इसलिए वह सारी तिकड़म लगाकर प्रीति को भगाने की तैयारी में जुट गईं और नए सिरे से प्लान में वे प्रीति को तंग करने लगी। उनके अत्याचारों से परेशान होकर जब प्रीति अपनी माँ को फ़ोन करती तो उधर से कमला जी भी अपनी बेटी को भड़काती रहती थी। इससे प्रीति के मन में अपनी सास, ननद और ससुराल के प्रति वैमनस्य बढ़ने लगा था। प्रीति जोगिंदर को अपने मन की बात बताना चाहती थी। दो एक बार उसने कहा भी कि उसकी माँ और बहन उसे बहुत परेशान करते हैं। जोगिंदर जब प्रीति के पास रहता तो उसकी बात सुनता, समझता और उसे आश्वासन देता कि वह इस बाबत ज़रूर अपनी माँ से बात करेगा, लेकिन अपनी माँ और बहन के सामने उसकी हिम्मत जवाब दे जाती थी। इधर जब तक जोगिंदर प्रीति के पास रहता वह उसके सामने सास और ननद की बुराई करती और उधर जब जोगिंदर माँ के पास जाता तो माँ और बहनें उसे प्रीति के खिलाफ भड़काती थीं। इससे जोगिंदर की कर्तव्य विमूढ़ होकर बहुत कंफ्यूज रहने लगा था। धीरे धीरे जोगिंदर ने ही प्रीति से बातें करना कम कर दिया, क्योंकि वह हमेशा शिकायत करती थी और उधर प्रीति से बात करने से उसकी माँ और बहन भी उससे नाराज़ रहती थी। पति की बेरुखी से प्रीति टूटती जा रही थी और सास ननद भी यह बात अच्छी तरह महसूस कर रही थी कि अब जोगिंदर प्रीति को पहले की तरह प्यार नहीं करता है और ना ही उसकी बात सुनता है।
और ना ही उसकी बात सुनता है और ना ही दोनों कहीं बाहर घूमने जाते हैं। कुल मिलाकर पति पत्नी दोनों एक दूसरे से लड़ते झगड़ते रहते हैं।
यह बात घर में सबको पता चल गई थी। उन दोनों की लड़ाई को देखकर सास को बड़ा मज़ा आ रहा था और उन्हें अपनी मंजिल नज़दीक आती हुई लग रही थी। लेकिन कभी कभी जोगिंदर इतना भड़काने के बावजूद भी प्रीति पर भरोसा कर लेता और उसके साथ रिश्ते को निभा ले जाता।
मुझे तो इस बहू के लक्षण ही समझ में नहीं आते, हमसे तो सीधे मुंह बात तक नहीं करती और इधर अपने पति को ऐसे तिरिया चरित्र दिखाती रहती है कि पूरी तरह से मेरे बेटे को अपने बस में कर लिया है। उषा जी बड़बड़ाती रहती और यह सब सुनकर प्रीति अपनी सास के तानों से और भी चिड़चिड़ी हो गई और दिन प्रतिदिन दुखी होती जा रही थी। और अब तो जोगिंदर भी उससे दूर होता जा रहा था। फिर भी दोनों में यह विश्वास और प्रेम का धागा जुड़ा हुआ था, जिस वजह से यह रिश्ता कायम था। उषा जी ने इस बार उसी धागे को तोड़ने की पूरी कोशिश कर ली। इससे अच्छा मौका उन्हें और कहाँ मिलता कि प्रीति की बड़ी ननद सुशीला की शादी की बात चल रही थी। लड़के वाले जब उसे देखने आए तो उन्होंने प्रीति की बहुत तारीफ़ की। एक तो उसके रूप और गुण की तारीफ़ की और साथ में संजोग से सुशीला का होने वाला पति रजत प्रीति के कॉलेज का सीनियर निकल गया। यह तो इत्तफाक ही था। वैसे इस बारे में प्रीति को पहले से कुछ नहीं पता था। प्रीति के घर वाले उसे बहू का दर्जा नहीं देते थे और उसे घर की कोई बात नहीं शेयर करते थे, इसलिए प्रीति नहीं जानती थी कि आज सुशीला को देखने वाला कौन सा लड़का आने वाला है और उसका नाम क्या है वगैरह वगैरह। रजत देखने में हैंडसम और सलीकेदार था। रजत प्रीति को यहाँ पर देखकर चौंक गया और फिर उसने सबको बताया कि वह प्रीति के कॉलेज में सीनियर हुआ करता था। फिर बातों ही बातों में कुछ कॉलेज की एक सामान्य बातें निकल आई और दोनों किसी बात पर एक साथ हंस पड़े। यह देखकर सुशीला को भी मिर्ची लग गई, लेकिन उसके साथ ही उषा जी के दिमाग में एक खुराफाती आइडिया आ गया। वैसे भी उषा जी किसी भी तरीके से प्रीति को नीचा दिखाना चाहती थी और आज उन्हें ऐसा मौका मिल गया और उन्हें यह भी पता था कि ऐसे मौक़ों का फ़ायदा किस तरह उठाया जा सकता है। उस दिन तो मेहमानों के जाने के बाद उषा जी ने सिर्फ सुशीला को ही भड़काया या कहकर, क्यों देखा नहीं आज अपनी भाभी के लक्षण, तेरी भाभी कैसे तेरे होने वाले पति से हंस हंस कर बात कर रही थी, यह कोई भले घर की बहुओं के लक्षण हैं। वैसे बात तो बिल्कुल मामूली सी थी, पर उषा जी ने जिस ढंग से इस बात को सबके सामने रखा उससे सबका ध्यान प्रीति पर चला गया और जोगिंदर ने भी पीछे की बातों को गौर किया तो उसे भी प्रीति से नाराज़गी हुई। उस शाम को प्रीति ने जोगिंदर से कुछ पूछने की कोशिश की तो उसने बड़े ही रुखाई से जवाब दिया, जिसे देखकर उषा जी बहुत खुश हो गई कि दोनों पति पत्नी में अभी भी तनाव बाकी है। अब इसे संजोग कहें या कुसंजोग, ऐसा हुआ कि रजत की तरफ से सुशीला के रिश्ते के लिए ना भी आ गई। इस बात से पूरे घर में मातम सा छा गया। सब बहुत दुखी हो गए। सुशीला ने तो रो रो कर पैर पटकना ही शुरू कर दिया और खुद को कमरे में बंद कर लिया।
घर का ऐसा गमगीन वातावरण देखकर जोगिंदर को भी बहुत दुख हो रहा था और उसे बहुत गुस्सा भी आ रहा था, यह सोचकर कि जाकर रजत से पूछे कि उसने उसकी बहन का दिल क्यों दुखाया। उस शाम जोगिंदर चुपचाप अपने कमरे के टेरिस पर खड़ा था कि तभी उषा जी उसके पास आई और उसके कंधे पर हाथ रखकर बोली, सुशीला का रिश्ता टूट गया बेटा, वह बहुत दुखी है और मेरा मन भी बहुत बुरा लग रहा है, लेकिन मैं समझ नहीं पा रही हूँ कि ऐसा क्यों हुआ। रजत सुशीला की फ़ोटो देखकर उसे पसंद किया था। यहाँ भी सुशीला उसे पसंद आ रही थी तब तक जब तक कि इतना कहकर उषा जी ने जानबूझकर अपनी बात अधूरी छोड़ दी। जोगिंदर ने माँ की तरफ देखा और उसे भी आश्चर्य हुआ कि आखिर माँ ऐसा क्या कहना चाह रही हैं, इसलिए उसने अपनी बात पर जोर देकर बोला, क्या बात है माँ, खुलकर बताओ ना। रजत ने सुशीला से रिश्ते के लिए क्यों मना कर दिया? जोगिंदर की जिज्ञासा और उत्कंठा को और बढ़ाते हुए उषा जी ने बड़े ही धीमे स्वर में और भेद भरे स्वर में कहा, बेटा मुझे लगता है कि तुम्हारी पत्नी प्रीति का कॉलेज के समय में रजत के साथ कोई चक्कर चल रहा था। देखा नहीं आज दोनों एक दूसरे से कितने हंस हंस कर बातें कर रहे थे। और रजत को तो सुशीला पसंद आ गई थी, लेकिन प्रीति ने आकर सब गड़बड़ कर दिया। देखो बेटा, हो ना हो प्रीति ने ही उसे फ़ोन करके मना कर दिया होगा कि वह सुशीला से रिश्ते के लिए मना कर दे, क्योंकि एक तो वह अपनी किसी ननद को पसंद नहीं करती और दूसरा वह क्यों चाहेगी कि उसके प्रेमी की शादी उसकी ननद से हो। उषा जी ने तो अपनी ईर्ष्या और जलन की बातें कह दी और इधर जोगिंदर के कान में लग रहा था कोई पिघला शीशा उड़ेल रहा है। आज तक भले वह और प्रीति आपस में लड़ते झगड़ते थे, लेकिन जोगिंदर को प्रीति पर विश्वास था। अपनी पत्नी के प्रेम प्रसंग के बारे में सुनकर जोगिंदर का दिमाग भन्ना गया। जोगिंदर को अचानक से प्रीति बेवफा लगने लगी और उसके मन में उसके लिए गुस्सा और गुस्सा ही आ गया। उसने गुस्से से उषा जी को सिर्फ इतना ही कहा, अगर यह बात सच है माँ, तब तो मैं प्रीति को कभी माफ़ नहीं करूँगा। उसने मेरी बहन का घर बसने से पहले ही उजाड़ दिया। यह उसने अच्छा नहीं किया माँ। और ज़रा सोचो, सुशीला को कितनी तकलीफ़ हो रही होगी। मैं अपनी बहन के दर्द को नहीं देख सकता। उषा जी एक बेहद चालाक महिला थी। उन्होंने देख लिया कि अभी लोहा गर्म है, इसी समय चोट करना सही रहेगा, इसलिए उन्होंने फटाफट जोगिंदर के कान भर डाले। बस बेटा, तू अपनी बहन को दर्द में नहीं देख सकता ना, तो एक बार प्रीति के भाई को भी इस दर्द को याद करने दे कि जब बहन का रिश्ता टूटता है तो कैसा लगता है। पर माँ, मुझे नाराज़गी तो प्रीति से है, उसके भाई से नहीं, जोगिंदर ने कहा। तो उषा जी ने उसी और एक पट्टी पढ़ाई और फिर उषा जी की बात मानकर जोगिंदर ने प्रीति के साथ बुरा व्यवहार करना शुरू कर दिया।
तंग आकर प्रीति रोज़ अपने मायके फ़ोन करती तो वहाँ से भी कमला जी उसे यही कहती कि बस बहुत हो चुका, तू सब कर छोड़ कर चली आ, कुछ दिन तेरे बगैर रहेंगे और तेरी बुढ़िया को घर का सारा काम करना पड़ेगा, तभी इसका दिमाग ठिकाने आएगा। अब चूंकि जोगिंदर के मन में प्रीति के लिए अविश्वास आ गया था तो वह भी प्रीति से खराब व्यवहार करता और अच्छे से बात भी नहीं करता था। यह देखकर प्रीति भी उससे चिढ़ने लगनी थी। इससे रिश्तों के नाजुक धागे भी टूटने लगे थे। उसके बाद तय प्रोग्राम के मुताबिक रक्षाबंधन पर प्रीति का भाई विजय जब उसे मायके लिवाने को आया तो उसके बाद जब वह मायके आई तो कमला जी ने उसके कान भरकर उसका दिमाग इतना खराब कर दिया कि उसने जोगिंदर और ससुराल वालों से बातचीत करना ही बंद कर दिया। प्रीति मायके तो आ गई थी और शुरू में उसके मन में बहुत गुस्सा भी था। वैसे तो प्रीति गुस्से में जोगिंदर को फ़ोन नहीं करती, लेकिन हर दिन उसके फ़ोन का इंतज़ार करती थी। उधर बेटी के मन में चल रहे उथल पुथल से अनभिज्ञ कमला जी ने जब देखा कि प्रीति के ससुराल वाले उसे फ़ोन नहीं कर रहे हैं और ना ही उसे वापस बुलाना चाह रहे हैं, यहाँ तक कि जोगिंदर भी अब फ़ोन नहीं कर रहा है, तो उन्होंने और अविनाश जी ने आपस में बात किया कि लगता है प्रीति के ससुराल वाले अब प्रीति को अपने पास वापस नहीं बुलाना चाहते। अभी दोनों ही तरफ से नाराज़गी होगी, कुछ दिन और देख लेते हैं, अविनाश जी ने कहा। तो इस पर प्रीति की माँ कमला जी बिदक कर बोली, और कितना इंतज़ार करें, प्रीति की शादी को दो साल हो गए, अब तक उनका दिमाग ठिकाने नहीं आया। और प्रीति कह रही थी कि एक दिन जोगिंदर शराब पीकर उस पर चिल्लाया भी था और फिर उसे कुछ अपशब्द भी कहे थे, तो इसमें हम क्यों ना केस कर दें, हमें दहेज का सामान भी वापस मिल जाएगा और जोगिंदर से मुक्ति मिल जाएगी। हालांकि अविनाश जी बेटी को दोबारा भेजकर या जोगिंदर को बुलाकर समझाना चाहते थे, लेकिन कमला जी ने साफ मना कर दिया, यह कहकर कि अब इस रिश्ते में कोई गुंजाइश नहीं बची है, सो अब प्रीति को मुक्ति दिलाना ही सही रहेगा, तलाक ही एकमात्र उपाय है, चलिए केस कर दीजिए। उनकी बात मानकर अविनाश जी ने 490 एक्ट का केस कर दिया। इस केस के परिणाम से अनभिज्ञ प्रीति सोच रही थी, शायद इस धमकी से डर कर जोगिंदर उसके पास माफ़ी मांगने आएगा और उसके ससुराल वाले सुधर जाएंगे और उसे वापस अपने पास बुला लेंगे। पर ऐसा कुछ नहीं हुआ, क्योंकि उधर उषा जी बिल्कुल नहीं चाहती थी कि प्रीति वापस आए। 490 एक्ट केस के बारे में प्रीति को उतनी जानकारी नहीं थी और वह नहीं जानती थी कि एक बार केस करने के बाद दोबारा पैचअप होना मुश्किल होता है। उधर जोगिंदर को इस बात की नाराज़गी थी कि प्रीति तो कुछ दिन के लिए मायके गई थी और जाने से पहले उसने कुछ कहा भी नहीं और चुपचाप चली गई और वहाँ उसने जाकर केस कर दिया। अब उषा जी जोगिंदर को भड़काती तो उसे अपनी माँ की बात सही लगती थी। उसने भी खुद को वक्त के हाथों छोड़ दिया। अब तो उषा जी की मनोकामना भी पूरी होते होते रह गई, क्योंकि केस करने की वजह से उन्हें प्रीति का सारा सामान और कपड़े गहने वापस करने पड़ गए थे।
इधर जोगिंदर और उसके परिवार वालों की बदनामी हो रही थी सो अलग। सुशीला का रिश्ता भी कहीं नहीं हो पा रहा था। यह सब अपनी जगह था तो था, पर जोगिंदर और प्रीति एक गलतफहमी मन में पाले हुए थे और उन्हें आपस में बात करने का मौका भी नहीं मिल पा रहा था। वैसे दोनों के पास फ़ोन था, वो चाहते तो कभी भी एक दूसरे से बात कर सकते थे, पर अब उनके बीच गलतफहमी की दीवार से भी एक और बड़ी दीवार खड़ी हो गई थी, जिसे ईगो की दीवार कहते हैं, जो किसी भी रिश्ते को ख़त्म करने के लिए काफ़ी होता है। दोनों के माता पिता अपने अहम और स्वार्थ में यह नहीं देख पा रहे थे कि जोगिंदर प्रीति को कितना प्यार करता है और उसके बिना अधूरा सा हो गया है। और इधर प्रीति भी तो तिल तिल कर जल रही थी। अब तो तलाक की पूरी कार्रवाई पूरी हो चुकी थी, सिर्फ जोगिंदर के वकील के बीमार हो जाने की वजह से उनकी फाइनल हियरिंग टल गई थी। प्रीति मन ही मन घुट रही थी, उसका मन जोगिंदर से बात करने को कर रहा था, उसकी बात सुनने को, अपना दर्द कहने को इतना तड़पता था, पर वह कुछ झिझक तो कुछ स्वाभिमान के तहत आगे बढ़कर कुछ नहीं कर पा रही थी। मन ही मन रोती रहती और घुटती रहती थी और अब उसे अपनी दुनिया वीरान लगने लगी थी। उसने तो सोचा ही नहीं था कि बात इतनी बिगड़ जाएगी। निकली थी वापस जाने को और अब माता पिता के अंधे प्यार ने उसकी वापसी के सारे रास्ते बंद कर दिए थे। उधर जोगिंदर की तड़प की तो बात ही अलग थी, वो बेचारा तो अपने मन की बात किसी को कह भी नहीं सकता था। उसकी माँ उषा जी खुद अपने ही बेटे के खुशियों की दुश्मन बन बैठी थी तो कोई और क्या कर सकता था। दोनों बहनें भी अब जोगिंदर से बहुत कम ही बात करती थी और घर का माहौल बहुत ही तनावपूर्ण रहता था। इधर प्रीति के घर में एक बदलाव आया था जिससे प्रीति बहुत विचलित हो गई थी। अब घर में प्रीति के बड़े भाई विजय की शादी की बात चलने लगी थी। प्रीति को उस दिन बहुत दुख हुआ जिस दिन लड़के वाले तिलक करने आए और उसकी माँ ने उसे मेहमानों के सामने आने से मना कर दिया। उसके बाद जब विजय की शादी तय हो गई तो उसकी माँ बड़े उत्साह से अपनी होने वाली बहू की खरीदारी करती थी। तब प्रीति को बहुत दुख होता था, क्योंकि एक तरफ तो उसका श्रृंगार उतर रहा था और दूसरी तरफ माँ अपनी बहू पर श्रृंगार चढ़ाने की तैयारी पूरे उत्साह के साथ कर रही थी। उन्हें बेटी का दुख दिखाई नहीं दे रहा था। भाई की शादी में प्रीति बुझी बुझी सी रही और जब भाभी आ गई तो वह अपनी माँ से और भी दूर होती जा रही थी और उधर कमला जी अपनी नई नवेली बहू विभूति में रमती जा रही थी। जिस तरह से कमला जी अपनी बहू का ख्याल रखती थी और अपनी बहू को कभी नहीं डांटती थी तो उसे देखकर प्रीति को लगता था कि काश उसकी सास भी उससे ऐसे ही प्यार करती। यह सोचकर प्रीति मन महसूस कर रह जाती थी कि एक तरफ तो उसकी माँ उसके सास से खराब व्यवहार करने को उकसाती रही थी और खुद अपनी बहू के साथ कितना अच्छा रिश्ता जोड़े बैठी थी। अब धीरे धीरे प्रीति को अपने निर्णय पर पछतावा हो रहा था। वह कभी कभी सोचती कि क्या जोगिंदर भी उसको याद करता होगा, क्या उसका मन नहीं करता होगा कि कभी प्रीति की खबर ले।
पर वह तो कोर्ट में भी उससे बात नहीं करता था। हाँ, दो एक बार जब उन्हें एकांत मिला और जोगिंदर उससे बात करने की कोशिश करता तो उषा जी या नीला सुशीला आकर उसे अलग बुला कर ले जाती। आज सावित्री व्रत व्रत के लिए भाभी के लिए माँ के प्यार को देखकर प्रीति का दिल रो पड़ा था और उसने अपनी माँ को कसकर सुनाया था और अपने दिल की बात कह दी थी। कम से कम उन्हें एहसास होगा कि उन्हें प्रीति का घर उजाड़ दिया है। इधर कमला जी की रात जैसे कांटे नहीं कट रही थी। अब तो प्रीति के हिस्से में खाली खाली सुनी रातें थी और खाली खाली उदास दिन। अपनी बात अपनी माँ से कहने के बाद उस रात वो प्रीति रोते रोते बिना खाए ही सोने चली गई थी। कमला जी को अब अपनी बेटी की चिंता होने लगी थी। वह सोती हुई बेटी के लिए खाना लेकर गई तो उसे गहरी नींद में सोता हुआ देखकर कुछ देर उससे निहारती रही, फिर वापस चली आई। आंसू प्रीति के गालों तक लुढ़क कर सूख गए थे। उस रात कमला जी को भी प्रीति की चिंता में नींद नहीं आई। आखिर माँ का मन जो ठहरा, बेटी का रोया चेहरा उन्हें रात भर बेचैन करता रहा था। वो तो सोच रही थी कि अपनी बेटी को ससुराल से मुक्ति दिलाकर वो उसके मन को खुश पहुंचा रही हैं, लेकिन उन्हें पता चला कि जोगिंदर से अलग करके वह उसके मन को कितनी तकलीफ दे रही हैं। अगले दिन सुबह सबने एक आश्चर्यजनक दृश्य देखा। प्रीति नई नवेली दुल्हन की तरह श्रृंगार की हुई थी और अब वह वट सावित्री व्रत की तैयारी कर रही थी। जब कमला जी की नज़र उस पर पड़ी तो उन्होंने आश्चर्य से कहा, यह क्या प्रीति, तुमने सुहागन की तरह श्रृंगार क्यों किया हुआ है? क्योंकि मैं अब सुहागन हूँ। तलाक मेरे और जोगिंदर के रिश्ते का हुआ है, पर मेरे पति जोगिंदर अभी जीवित हैं और इस नाते मैं अभी भी सुहागन हूँ। मुझे आज श्रृंगार करने से कोई नहीं रोक सकता। अगर आपकी बहू यह व्रत रख सकती है तो आपकी बेटी में क्या कमी है? तो मैं भी यह व्रत रख सकती हूँ, समझी आप? हमेशा से चुप चुप सी रहने वाली प्रीति जैसे पिछले कुछ दिनों से एकदम ज्वालामुखी की तरह हो गई थी। अब कमला जी कुछ नहीं बोल पा रही थी, पर विभूति कुछ समझने की कोशिश कर रही थी। हम उम्र होने की वजह से वह प्रीति की भावनाओं को बहुत हद तक समझने की कोशिश कर रही थी, इसलिए वह बहुत ही शांत होकर इस विपरीत स्थिति का सामना कर रही थी। पूजा करने के बाद प्रीति अपने कमरे में चली गई और जार जार रोने लगी। आज उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि उसने जो हरकत की थी वह क्यों की थी। क्या उसके मन में जोगिंदर से मिलने की इतनी लालसा है या क्या वह फिर से जोगिंदर के साथ रहना चाहती है? पर अब क्या करे प्रीति, अब तो लगभग भी तलाक खत्म ही हो गया था। उस दिन विभूति ने भी चुपचाप पूजा की और अपने कमरे में चली गई। आज घर में कोई कुछ ज़्यादा बात नहीं कर रहा था। किसी की समझ में नहीं आ रहा था कि अब क्या किया जाए, इस स्थिति में क्या बेहतर है। इन सब में सबसे ज़्यादा परेशान विभूति हो रही थी, क्योंकि उसे लग रहा था कि कहीं ना कहीं प्रीति के मन में इतना दुख होने के कारण वह भी है, क्योंकि जब से वह दुल्हन बनकर इस घर में आई है तब से उसे कमला जी का ध्यान अपनी बेटी से ज़्यादा बहू पर चला गया है। विभूति के ऐसा सोचने के पीछे एक कारण यह भी था कि इन दिनों बार बार प्रीति अपनी माँ को यही कहती रहती थी कि आप अपनी बहू पर ज़्यादा ध्यान दे रही हैं, बेटी पर नहीं।
इस वजह से विभूति को और भी बुरा लग रहा था और सुबह तक उसने फैसला कर लिया था कि उसे क्या करना है। मुझसे प्रीति जी जी की हालत देखी नहीं जाती, मैं आगे बढ़कर कुछ करूँ तो शायद माँ जी को या उनको अच्छा न लगे, इसलिए आपको मेरी मदद करनी पड़ेगी। विभूति ने हिम्मत करके विजय से कह ही डाला। अपनी नवोढ़ा सलोनी पत्नी की बात भला विजय कैसे टाल सकता था। अब विभूति को प्रीति की हालत देखकर उसे सहानुभूति हो रही थी और उसने अपने पति विजय से मिलकर प्रीति और जोगिंदर को फिर से मिलाने का प्लान बना लिया। अभी अगले महीने प्रीति और जोगिंदर के तलाक की आखिरी हियरिंग थी। जो भी करना था उसके पहले ही करना था। विभूति और विजय ने कमला जी को अपनी मंशा बताई तो उनकी आंखें छलक पड़ी। उन्होंने विभूति के सिर पर हाथ फेर कर ढेरों आशीर्वाद दे दिया। उन्हें अपनी किस्मत पर यकीन नहीं आ रहा था कि उनकी बहू इतनी नेक दिल की है जो अपनी ननद के लिए इस गहराई तक सोच सकती है। उन्होंने सजल नेत्रों से विभूति को यही कहा, मेरा बहुत आशीर्वाद है तुम्हें बहू, मैं बहुत भाग्यशाली हूँ जो मुझे इतनी अच्छी बहू मिली है जो मेरी बेटी के चेहरे की मुस्कुराहट वापस लाना चाहती है। इस पर विजय ने चुहल करते हुए कहा, बहू बड़ी लायक है ना, और बेटा तो नालायक है, तभी तो सारा क्रेडिट बहू रानी को ही दिया जा रहा है। उसकी इस मासूम हरकत पर रोते रोते भी कमला जी को हंसी आ गई और बोली, तू मेरा लायक बेटा है, तभी तो बहू इतनी समझदार मिली है। इस बात पर सब हंस पड़े। अविनाश जी भी उनकी हंसी में शामिल हो गए। अब जब कमला जी और अविनाश जी का आशीर्वाद मिल ही गया तो आगे का काम ज़्यादा मुश्किल नहीं था। विजय ने जोगिंदर को फ़ोन करके उससे व्यक्तिगत तौर पर मिलना चाहा तो जोगिंदर ने बिना किसी ना नुकुर के उसका प्रस्ताव मान लिया और मिलने पर विजय ने अपनी मंशा स्पष्ट करते हुए कहा, जो कुछ भी हुआ उसमें प्रीति का कोई दोष नहीं, वह आज भी आपको ही अपना पति और अपना सब कुछ मानती है। फिर जब विजय ने संक्षिप्त में प्रीति की हालत का बखान किया तो सुनकर जोगिंदर भावुक होकर रोने को हो आया। आखिर उसने भी तो प्रीति को मन से पत्नी स्वीकार किया था। उसने कहा, मैं भी प्रीति के बिना खुद को अधूरा समझता हूँ और अब तो घर में भी सब अपनी गलती समझ गए हैं और प्रीति की कमी बहुत महसूस करते हैं। अब कुछ दिनों बाद प्रीति और जोगिंदर के डाइवोर्स की फाइनल हियरिंग से पहले ही प्रीति की विदाई की फाइनल डेट आ चुकी थी और अब प्रीति खुश थी, बहुत खुश। पर कोई था जो प्रीति से भी ज़्यादा खुश था, सबसे ज़्यादा खुश, और वो था जोगिंदर। दोनों के बीच गलतफहमी की दीवार ढह चुकी थी और अब आगे के सफ़र में दोनों विश्वास की मजदूर नींव के ऊपर अपना घरौदा बनाने चले थे। इधर प्रीति की विदाई में आगे बढ़ कर कर जो साथ दे रही थी वह थी उसकी प्यारी सी भाभी विभूति। प्रीति मन ही मन अपनी भाभी और भैया की शुक्रगुजार थी, जिन्होंने अपनी तरफ से पहल करके एक बार फिर से प्रीति का घर बसा दिया था। अब कमला जी अपनी बेटी के दिल का हाल आराम से बड़ी आसानी से पढ़ पाती थी। प्रीति को भी अपने माँ से कोई शिकायत नहीं थी कि वह सगी माँ होकर भी अपनी बेटी के दर्द को कैसे नहीं समझ पाई।
विभूति ने अपनी नेक नियत से सबके दिलों के मैल को धोकर रिश्तों के आंगन को अपने प्रेम और सत्प्रयास से लीप कर एकदम चिकना बना दिया। उषा जी को भी अपनी गलती का एहसास हो चुका और प्रीति अब अपने नए घर में जोगिंदर के साथ अपनी ज़िंदगी को खुशी खुशी जी रही थी। सच, अगर ननद भाभी का रिश्ता स्वार्थ से परे, सौहार्द से परिपूर्ण हो तो कभी किसी ननद का घर न उजड़े और ना ही कोई भाभी खुद को अस्तित्वहीन समझे। यह कहानी आपको कैसी लगी, आप मुझे अपनी राय comment बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching. मिलते हैं अगली कहानी में।